वेलकम बैक इन गुरुनी थी मैसर माहमाद इरिशाद फैकल्टी जुलाजी और माई कलीग माई बेस्ट फ्रेंड मुस्य यतिंद्र उपाद्या इस अलसो देयर तुड़े वियर गुरुनीथी नंबर 69 आउट आउट आज का टॉपिक इवनुशन का जो पार्टू है उससे उससे रिलेडिट कई इंट्रेस्टिंग क्वेश्टन्स हैं जो एक्जाम पाइंट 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 आफू से काफी सिगनिफिकेंस रखते हैं उनको पर डिसकस करने की कोशिश करते हैं मेरी और यतिंद्र सर्क की कोशिश रहेगी कि पूरे डिसकशन के दौरान हम इंग्लिष ओले इंडी से अपने आपको अकॉमधाइस करने इससे काएं कि आपको समाझना थोड़ा सा इसी हो जायागा एक बात होई दूसरी बात है कि कोशन्स का कही बार ऐसा लगता है कि उसी ही तरह के कोशन आ गया तो इसे तरह को तो स्टास्ट को कुजा सकता है तो उसमें उन्होंने bacterial colonies जो है उनको ऐसे medium पे ग्रोग रहा है था जिसमें initially antibiotic नहीं लिया और जब initially antibiotic नहीं था तो उसमें कोई selective pressure नहीं था फिर उन में से वो जो पेटिडिस्क थी उसके एक replica तयार की मतलब उसके एक प्रतिलिपी तयार की और फिर उस जो replica तयार की उसको उन्होंने ट्रांसपर किया स्थानांतरित किया एक ऐसी पेटिडिस्क में जिसके अंदर समर्दन माध्यम पर culture medium में antibiotic था तो उस antibiotic की वज़े से कुछ bacteria जिन्दा रह पाए और कुछ bacteria मारे गए तो उसका last conclusion क्या निकला कि क्या नए परिवर्ती जो परियावरन था new environment था क्या उस new environment की वज़े से कुछ bacteria में mutation create हुआ या वो mutation जो था वो पहले से था प्री अडेप्टिव था तो यहां पर जो सही जो बात वो यह है कि mutation जो उसके अंदर थे bacteria में वो प्री अडेप्टिव होते हैं नया environment उसको create नहीं करता है बलकि नया environment जो है वो mutation को select करता है तो वही अपने को इसके respect में जो वो दिखना है तो जैसे इसके अंतर लिखा है कि mutation are directed in nature नहीं नहीं होते है mutation की वज़े से जो variation होती है वो discontinuous type की होती है क्या non-directional type की next अगर देखते है mutation आर random, mutation जो होते है वो random होते हैं बिल्कुल सही है और pre-adaptive होते हैं वो पहले से उनके अंदर फिर और गिदेख लेते हैं mutation आर pre-adaptive but not random नहीं वो random भी होते हैं mutation आर नाइधर random न और pre-adaptive नहीं रेंडम भी है और pre-adaptive भी है नया environment create नहीं कर रहा है, नया environment उस mutation से होने वाली variation को select कर रहा है, चीज़ समझाएं, तो यही discussion क्या था, पढ़े आगे, जिसके अंदर evolution जब से उसका हुआ है, जब से लेगे आज तर, तो यहीं कोई major evolution चेंज नहीं आया है, उसका जो anatomical structure है, उसकी जो morphology है, वो की वो बनी विये, जब से वो इवाल हुआ है, that animal or that organism is known as living fossil, यह living fossil की definition है, अब इसमे आपको लार्न करना है, कि living fossil कौन कौन से animals है, जसे peripattas है, ज़ाथ इसमें लॉन करने का point है, कि इपने भी connecting link से जयाथर उसके जयातर वो रिवी फॉसिल कादगी में आ जाते है, जसे peripattas है, यह भी living fossil माया जाता है, लिमूलस है, इविलिव फॉसिल माय, स्फिनोडॉन है, वातरा इसको अपन खहते हैं, यह सारे लिविंग फॉसिल्स है, तो यहां पर आंसर जाएगा, अलो अगला प्रिशन जो है, इस पुछा है, वातरा इसको अपने कनेक्टिंग लिंक है, और इसमें पूछा है कि कौन सा अवियन करेक्टर, पक्षियों का इसा लगसन है, जो आर्के अप्रिशन में नहीं था, तो यहां पर हम लोग देखें, अप्सेंस ओफ टीथ, यह पक्षियों का करेक्टर है, लेकि यह जो आर्के अप्रेटिक्स में अप्सेंट था, क्यों है? वाकि यह दोनों जो फिचर है वो आर्केटिक्स की इसलिए अपना जो आंसर इसका है, वो फर्स्ट हो जाएगा, ठीक है? चले आँए? अप्सेडर अपाउट फॉर्ण पॉइंट्स अबाउट देन अलोगा सॉर्ण निंदिले कि विचार करें और उससे पता लगाएं कि सम्वर्थी यंगों से संबंदित कौन-कौन सी बाते हैं वो ठीक हैं, तो यह जो ठीक बाते हैं, उनको अपने को देखना है, किसके संद इस सारी विकास, तो यह पॉइंट सही है, कनवर्ज होंगे, तभी एक से और नस डवलप होंगे, एक से हबिटेट में तो अलग अलग एंसिस्ट्री से आके अनिमल रहेंगे, माली जे एक है, एक है, एक भी हैबिटेट, यहां से एक और्गनिजम निकला, यहां से दूसरा निकला, दौनों एक ही हैबिटेट में तो वहां पर एक से फीचर आजाएंगे, तो यह पॉइंट सही है, दूसरा पॉइंट है, कि इस डवलप दू डू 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 डाइवर्जेंट एवलूशन तो यह दो नहीं होगा, दौनों बद एक ही हो सकता है, थर्ड पॉइंट ल होगा ही है, इसलिए एक से बगन डवलप हो जाता है, यह पॉइंट भी डवलप हो जाता है, इसमें जो करेक्ट पॉइंट है, वो है A and C, तो A and C is the correct answer, यह करेक्ट ही पूचाता है, ठीक है, जी, डाद, डाइवर्शिटी ऑफ लिविग और्गरिजम इस दू आज अगर हम तो कह सकते हैं कि long term evolutionary process, लंबे time तक उद्विकास यह प्रक्रिया जो संबादित हुई, उसका प्रेणाम ही आज हमारे सामने, जेव विद्धा के रूप में, बाइव डाइवर्शिटी के रूप में, तो option अपना long term evolutionary change है जोगाएगा, लंबा टाइम होगा है इसमेंट, चल जाना चाहिए, combination of hydrogen, ammonia and methane, condenser था, reducing environment, oxygen free conditions थी, simple amino acid, यह simple amino acid यूज नहीं किये तो उनों, यह तो product है यह तो product है, simple sugar उसके product है, इसमें पूचा यह गया है, कि which of these conditions were used in experiment conducted by SL Miller, to prove the synthesis of organic matter, तो यह भी used हुआ, यह conditions सारी यूज ही थी, लेकिन इनका यूज नहीं हुआ था, A, B, C and D, तो answer हो जाएगा इसमें third, यह condition होई थी, यह तो product है, ठीक, next, और इस experiment से उनों ने chemogenesis को crew किया थी, which of the following is not requirement for chemical evolution as suggested by operator, okay, तो energy का जो source था, उसके repairment थी, और वहाँ पर electrode को यूज किया गया था, एस energy source, और 75,000 voltage उसकी वजए से create हुआ था, hydrogen, ammonia, methane जो थी, गो भी substance के रूप में लिया गया था, तो 1, 2K ratio के अंदर, reducing atmosphere भी था, क्योंकि अभी जो पहले वाला की उसमें था, उसमें oxygen की प्रजेंस नह लिए थी, normal atmospheric temperature नहीं लिया गया था, temperature जो create किया गया था, दूसरे chamber भी 800 degree centigrade था, इसमें water को vapor form में दनवट किया गया था, और वो कोई unit cellular organism के respect में नहीं था, वो initial chemogenesis था, उसको प्रूव करने के लिए था, कि inorganic से organic substance बनते हैं, इन सब condition को provide करने के लिए, इसमें वही अपने को जो पूचा था, not पूच रहा है ना, तो not के respect में अपना option हो जाएगा, ठीक है, चल्लिया आँगे, Which of the following is not indicated by palatological studies, palatological studies से क्या पता नहीं लगता, तो some forces represent extinct organisms, दूसरा है, different forms of life have evolved during different time periods, ये पता लग सकता है, Different forms of life were almost similar during different time periods, अलग अलग time period में life form कभी एक से नहीं रहे, ये कहना बड़ा मुश्कील है, ये कहना बड़ा मुश्कील है, ये चेंज हो जाते है, और जो lower जैसे stata की भी हम लोग बात कर लें, जो पृत्वी की lower जो चटाने थी वहां पर fossil कम होते हैं, simple होते हैं, और जैसे जैसे उपर की तरह बढ़ते हैं, वो complex होते जाते हैं, और उनकी संक्या बढ़ती जाती है, तो ओ चीज वेरी करती है, फोल्विंग इस निर्दारण के लिए सबसे कम अप्रोप्रियेट हो, यानि इंपोर्टेंट जो मेतर्स हैं, वो आपका रिलेक्टिव डेक्टिंग को अगर छोड़ दें, तो रेडियो डेक्टिंग मेतर्ड है, परफेक्ट पता लग जाएगा, और आजकल के टाइम इले इसके लागो फोसिल में जो DNA है, उसके अनलाइसिस से भी पता लग जाता है, तो सबसे कम जो एक्रोप्रियेट हो हो जाएगा, इसमें वही है, कि अभी जो मैंने आपको बात बताई कि उपर से जब मिट्टी अठाते जाएंगे, तो जो स्टेटा में उपर की तरफ फोसिल से बिलेंगे, और जैसे जैसे गहराई में जाएंगे, फोसिल जो गहराई में होंगे, वह पूराने होंगे, इस तरीके से लेकिन पर्फेक्ट एग्स का पता इससे नहीं लगता है, इसके अकोडिक तो आंसर वह फोस्ट हो जाएंगा, ठीक है? इसमें अगर आपने बुक को पढ़ा हो, तो इसके अंदर मॉलिकुलर होमोलोजी नाम का इक वर्ड आता है, जो यहां को एक ओप्शन में लिख भी रखा है, कॉमन एंसिस्ट्री ऑफ सच और अर्गनिजम बिल्कुल होता है, तभी तो डीने और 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 एंजाइम से जी का नाम है, कि साथ थायरोक्सिन अगर प्रजेंट है तो वह एंक थायरोक्सिन से अगर प्रेजैंटेर तो फंफी तो आप्तैल में भी है मैंब्स में मैं बिल्ड तो यह इस्प्ड़नी को अगरण आग ऑरग और तरह संद साथ आलग अलाग अलग ओन तरह प्रेक्श मे वह इभॉल हुए हैं वह इसारी बात है भाई अलाग ठीक सकती है तो आंसर हो जाए गाशना फॉर्वाट इसा फिचर जो एंसिश्टर में था लेकिन अब नहीं है लेकिन किसी बच्चे के अंदर वह एंसिश्टर वाला करेक्टर रियपियर हो गया पुर्वजों के जीन की अभिव्यक्ति के कारेट क्यों कि वह जीन रहते हैं अभियक्ति नहीं शो करते हैं लेकिन कई बार उन जीन का ईक्सपरेशन वह जाता है जिसे पुर्वजों का लक्षन वापस प्रकट होने जाता तो इसमें नोट पहुच रहे पंक्स्नल औरीकुलर मुसल्स है क्योंकि यह वेस्टीजियल है कही बार इन में मुवमें टोड़े लगता है तो वह एटविस्टिक हो जाएगा सेग्मेंटल एबड़नेमल मसल यह वाला जो है वेस्टीजियल जो फीचर में अपने मान सकते हैं लेकिन इसको एटविस्टिक के अंदरे में लोग नहीं रखेंगे स्मॉल टैल इंसम नुबहु यह वाला हो जाएगा और कई बार कुछ बैभी जो हमकी बोड़ी के ओपर काफी सारे हेर होते हैं उसके रेस्पेक्ट में यह बात की गई है कि हेर के ग्रोथ अगर बहु ज्यादा हो जाए क्योंकि बोड़ी हेर भी हमारा वेस्टीजियल खिले कर दो लिए पॉटेटो और पार्ट्स भी चार एक तो है अलु एक शगर पर्टस है एक में रूट है एक में इस्टेम में लेकिन सिमिलारिटी क्या है दोनोग स्ट्ट्ट्छ अडिबल पार्ट को अंवर्ट हो गए श्टोरेज ओओफूब अश्तोरेज पूड है त जो उसके रेस्पेट में पूज रहा है तो इवलिशन का जो बेसिक आइडिया हो यह है कि किसी को एंसेस्टर से इवोल होकर के मोडिफाइड होकर के जीवजुए हो आगे बढ़ते हैं उसी को होते हैं सेंट विद मोडिफिकेशन बाकी स्पेशल क्याइशन कोस्मोजेक इविलिशन स्पॉंडियन इजनेशन यह तो इनीशली दीग लेती हैं यह बैसे उसका जो आइडिया वो हो गया है किसी पुरुवद से पॉंडिफाइड होते हैं अलग अलग जो स्पीचीज है उनका फॉर्मेशन ओठा जाता है चल्याएड तो फॉसिल्स में रॉक्स के अंदर प्रिजर्व रहते हैं अलाकि यह चीज नहीं लेकिन काफी इंपोर्टेंट और इंफॉर्बेटिव ही अपने को पता होने चाहिए कि रॉक्स के जो मेजर टाइप्स है और किस में फॉसिल्स सबसे आदर मिलते है तो इसके अंदर यह जो प्रिजर्व करते हैं तो इसके अंदर जो और इंप्रेशन है वो काफी क्लियर कट आजाता है और उससे हम एज केल्कुलेट कर सकते हैं उसके स्ट्रक्चर उसकी मॉर्फोलोजी इसके अनटमी जो भी डिपेंड करता है फॉसिल्स का पता लगा सकता है तो इस तरह का पॉस फॉसल मेली मिलता है सेडिमेंटरी रॉक्स के अंदर सडिमेंटरी रॉक्स को स्ट्रक्चर के लिए सबसे कॉमनी यूस्ट को जीओ मर गया तो वो सेडिमेंटेशन अगर इसे टान परूबली इजे बड़े था है अटमस्पेर अफ अर्थ एटाइम उपर चली गई ती और फिर जो सेगंड एटमस्पेर क्रियेट हुआ वो वालकनिक इरिप्सन से हुआ उसे मिधेन थी अमोनिया थी वाटर वैपर थी सी ओटू थी लेकिन फ्री ऑक्षिजन उस दौराद नहीं थी तो आंसर अपना जो है वो डेड़ेशन हो जाएगा इसको आप समझने कर तरीका देखो कि जीलोजिकल टाइम है सबसे पहले अपने पास पर पहली जोईग मीजोईग और सीनोजोईग के तीन एरा अब उस एरा के अंदर अलगलग पीरियड है हर पीरियड और हर एरा की कोई ना कोई खास बात है आस्तों से अनिमल्स के रिगा एक पर्टिकुलर पीरियड में डॉमिनेंस शोग करती है जैसे पन कहते हैं किसाफ यह डिवोनियन पीरिड है तो इस नोन अज एज ओफिश निया पर दूढ़ना पड़ेगा तो यह आंसर सही है यह आपको लाइन करना पड़ेगा चार्ट के अल्प से तर्ड़ने तर्ड चैनल कि डेटेषल अए तर्ड अज जैंतुट जैनल कर्वाला चल रहा है यहांना चैनल मैंट ऐसको फ्रय अआड की इसे पड़ेग तो इसने प्रात पर इसमें ऐसरे तो इसने अन्द का ननन वोल हो जाई तो पोग हो यह हैं कामय तो एकिक कीश्ड होलना यह तक ए प्छ यहां जो है एक डायग्राम दिया है जिसके अंदर हम लोग देख सकते हैं common ancestor से अलग-अलग finches डवलोग हुई है तो कह सकते हैं homology है, divergent evolution है, adaptive radiation है तो इसी तरीके से हम लोग इसके बाले लेखना है natural selection, ecological succession, adaptive radiation तो natural selection भी है और adaptive radiation भी है तो किसी एरिया का दो ecosystem उसमे वो दलाव आता हुची जलब है इसके अंदर आपसा नहीं पोर पर बैट जाएगा नेक्स्ट Scientist working on Malay Archipelago made similar conclusion to that of Darwin तो यह तो इसमें NCIT का कोश्चा ले सीथा Alfred Russel Wallace, इन्होंने काम किया था Malay Archipelago और इनकी जो फाइंडिंग्स थी वो Darwin की फाइंडिंग्स से कापी ज्यादा रिजेंबल करती है दौनों ब्रिटिश साइंटिस्त है ब्रिटिश इवलूशनरी वाहर्टिस्त है ठीक है यहां फिर एक डाइग्राम दिया है उसमें ऑस्टेलियन मार्फूपियन जो है ऑस्टेलिया के जो मार्फूपियन है मतलब सिसुदानी स्थन दारी तो उनमें adaptive radiation को जो दिखाया गया है तो कह सकते हैं यह भी एक तरीके से homology को रिप्रेजेंट कर रहा है adaptive radiation है तो यहां पर convergent evolution जो है वो तो होना नहीं चीए parallel evolution पी से related नहीं है और यह वाला perfect variant बिट जाएगा divergent evolution recapitulation तो empirical logical evidence के respect में तो अपना perfect answer इसके अंदर फोर्चला जाएगा Select an incorrect statement with respect to briston यह बिस्टन बिटोलेरिया है इपड मौत उसके regarding अपने को पता है कि वो बिटिश मैं इंग्लेंड के अंदर जो industrialization हुआ उसकी वज़े से इसके अंदर जो है natural selection वाला phenomena देखने को मिलता है तो यह कई तरह के एक्जांपल में कोट के जाता बिस्टन बेटोलेरिया scientific name है इसका अब उसके related अपने को क्या सवेड़ करना इंकर्ड तो पहला तो नहीं था तो पॉल्यशन नहीं था तो पॉल्यशन नहीं था तो लाइकें की ब्रोथ थी लाइकें तो लाइकेन का कलर भाइट होता है तो वाइट बैक्राउंड में यह वाइट के पीपर्ड मौत जो थे इनका नेचुरल सेलेक्शन हो गया तक यह पाइंट सही है सब्सक्राइट के बाद में पॉलिशन इंक्रीज होने से सूट यानि कि काला धुआ जो था वो पेडों के स्टेंप और तुसरे पार्ट्स पर डिपोजिट हो गया तो उस केस में क्या हुआ नैचुरल सेलेक्शन हो इलकुल सही है क्योंकि ब्लैक में ब्लैक बड्स ब्लैक इ ब्लैक वाले जीरो ब्लैक वाले जीरो दोनों का नंबर चेंज वाता कोई भी वाइप नहीं वाता किसी का भी सफाया नहीं वाता कि यह स्टेट्मेंट ठीक है बिफोर इंड्रस लाइजेशन ओंते करण के फूरू रिडूस्ट ग्रोथ लाइकेन की ग्रोथ तो बहुत यहां पर फिर एक फिगर दिया है और यह डार्विन फिंचेज के लिए और इसमें पुछा कि विच स्टेट्मेंट बेस्ट एक्सप्लें डाइशन इनमें वेरियेशन क्यों आया क्योंकि जिस आइलेंड पर फूड के लिए इनमें कम्पूटिशन नहों और यह सभी अलग एक साइस थी वह अलगलग हो लिए कम्पूटिशन को कम करने के लिए तरह इसमें अपने में देखना है कि अवर टाइम अबंडेंस ओपषिट नहीं है ताइम के साथ तो इसकी मातरा कम होगी तो होगी है फिर सेग्ड देखे ते हैं ओवर दाइम एन अबंडेंस लाने के लिए इस option को भी अपन लोग नहीं रखेंगे हां थर्ड में देखते हैं competition की बात हुई है कि competition of limited food resource leads to selection for similar trade नहीं different trade अभी तो अलग लग weak size जोड़ से अग वोल होगा और देख लेकिं competition for limited food resource lead to selection for different trade अरिजिनल जो थी इसके अलाबा जो दूसरी वोल भी insectator, cactusator, fruitator तो वो variation आगी तो इसलिए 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 perfect option अपना फोर्जा आदेजिए there were natural selection of dark wing moth in England after the industrialization अभी में discuss किया है dark wing moth का selection क्यों हुआ क्योंकि industrialization से जो suit निकला जो काला दुआ निकला वो trees के different parts में deposit हो गया अब ऐसे case में जो black sports वाले मौत थे birds जो थी जो उस मौत को खाती थी वो उनको easily locate नहीं कर पाती थी वो black में black छुप जाते थे तो ऐसे में क्या हुआ वो बर्ड्स को वाइट वाले मौत थे जिनके अंदर मिलाजेशन नहीं था वो दिख जाते थे थे वो बड्स उनको खा लेती थी तो ऐसे में black वाले मौत की पॉपलेशन राइस उगई वाइट वाले मौत की पॉपलेशन वह फॉलो गई अब इसको पढ़वा इंग्रीज ग्रोथ ऑप लाइकन टीस्टैंट अध्योगी करण के पशाथ लाइन इनी ग्रोथ तो कम गई थी यह तो गलत है डिक्रीज अगलत ही कावड कोई दो पॉपलेशन पर फारक बढ़ाई का टीतर सुट सपोर्ट सावड़ मौत को अगैंस बश्राज करी यह नाको भी एक्स्पॉच्ट परीशन करी यह तूर में आपको भी प्रेट्यों करी दिया कि पुझ फॉपलेटर उसको काला ओंख कॉपलेशन इसके लिए एक बार दिवार करते हम ह्या रहुआ कि भुण ध्याक बार कुछ देखना है लियू मोट शुख ग्यास्ति मॉद प्रुछ टेक्टार्टा उन्याज थे रहुआ जो मिए नगीन का लिए प्रुछ सब्सक्ट्रार सुख फूर एक जो लिली एक डार्टार की प्र कि यूमन एक्टिविटी की वज़े से मनुष्य के क्रियाकलाब की वज़े से जो भी चीज़ें हुई और उनसे जो एन्थ्रोपोजनिक है जिसके अंदर यूमन का इन्वॉल्मेंट हो वो चाहें इंडुस्ट्रियल मिलनेजम हो क्योंकि पॉलुशन हो मनुष्य की वज़े स विक्षित होती है वो भी एन्थ्रोपोजनिक है और इसके लाबा हर्भी साइड और पेस्टिसाइड रेजिस्टेंस जो विक्षित होती है हर्भ और सर्भ में पेस्ट में वो भी एन्थ्रोपोजनिक कोज की वज़े से है इसमें जो अब नोट उचा है तो इवलुशन यह उन्तरों मोजनिक है इवलिशन आप रभी साइड रेजिस्टेंट वराइटी ओविट्स अगेंस्ट क्रोप्रांट यह भी सही है इवलिशन आप ने जिराग नहीं यह तो लेमार किदम से रिलेटेड पॉइंट का इस लेटेड यह नहीं तो आंसर अपना फोर्त हो चाहि है इवलिशन आप डिप्रेंट मार्सुपीर इस लॉस्टेलिया बिल्कुल सही है इवलिशन आप बटरफ्लाइट अन हमिंग बडिन एरियल है यह नहीं यह तो इनलोगा सॉर्गंस है एक इंसेक्ट है और एक चुडिया है ठीक है इवलिशन आप डार्मिंट इसी कडिगर इसमें ऐंड़ पूछां नॉट में तो फिर एक ही है और यहां पर नेचल सेलेक्शन की जो पैटन है उसके लिए और यहां अपने वांड़ कुछ है कि इफ डिस पॉपुलेशन इस सब्जेक्टे। to stabilizing selection for several generations कि ये जो population है कई पीडियों तक stabilizing selection को follow करे इसमें होगा क्या तो जो peak है वो ओपर की तरफ पूट जाएगी main character values हो है उसका selection ज़रदा होगा और side से ये अंदर की तरफ जाएगी तो narrow हो जाएगा तो कई generation तक stabilizing selection की बाद में जो result आएगा वो ही हो जाएगा समझे रगए तो answer अपना first हो जाएगा when evolution of many similar species occurs starting from a main point जो ही वाली बाद many point starting from many points ये alag-alag point से इस तरह से and let I be coming to common area एक से habitat में आके रहे है लगे the process is known लाए divergent adaptive convergence converge अलग अलग रस्ते एक जगा के converge होगे light rays converge हो जाते converge एक English word convergence का मतला मैं बिल जाते हम तो ये convergence है alag-alag habitat से आके एक जगे पर रहने लगे तो converge होगे तो ये कहला की adaptive convergence adaptive radiation नहीं है यानि इसको बोलते है अब सारी और divergent को बोते है अभी सारी next what are considered as two key points of darwin darwinism के दो key points है काफे important है अलाकि reproductive fitness उससे related नहीं है उनका concept का part था darwin fitness इसको बोते हैं की concept में एक तो branching descent और एक natural selection ये तो है pattern of evolution evolution का pattern और ये बताता है evolution की mechanism दोनों का आप लोग नोट डाउन कर लें ये evolution के pattern के और ये evolution की mechanism pattern कुछ इस तरीके से evolution इस तरीके से होगा ये तो गया branching descent pattern और mechanism जो हो natural selection तो आपना आसर इसमें second रहे who proposed that evolution of life form and occur due to environmental effects but driven by use and disease of organs इसी आपके साहएं बता है use and disease of organs को सीधा नाव आयाता Dean Baptist de Laimark French Scientist ये तो फोड़ हो जाए और इन पिर में थो ख़ो समझतन मम के लिग और लिए त्रो पहुद पर इस कीक फॉर्ट हम जांगे winter को शह प्यूरिक ओर नम इसके लिए अगर देखें इंडर्स्टियल मिलेलिजम तो बी एंडर्ड इंडर्स्टियल मिलेलिजम में एक बार में तो डार्क थी और या वाइट थी तो पीक बिशा में जा रहा तो अपना परफेक्ट कॉम्बो इसमें जो बेटा है वो बी का थर्ड यानि थ्रडूप नहीं हो प्लावरिंग प्लांट इन डाइनसोर आपिर्स्ट वियर्सूर ब्रॉप महला इस सड़आर के वाला कि आपके वाला धायों धुन्यायोन यह एंग यह फिर्ण नहीं अपिर्स लगवार्स आप स्वाज़ जाओ जाओ फॉइंट इसमें इसमें जो में यान रखना है कि जो मीजोजोएक अवरा के टीन पीरियद है ट्रायसिक जुरासिक और क्रेटेशियस अनके अंदर रेप्टाइल्स मैमल्स और बर्ड्स इन तीनों के अंदर चेंज है तो यह आपको लेर्ण करना है वो चार्ट के अल्प से जो आपके मॉडियो में दिया हूँ ठीक है तो उससे आपको भी बहुत एजी हो जाएगा इसको लाइन करना इस तरह के क्वेश्चन को करना अटेंप करना में क्वेश्चन करना इसको भी तरह करने को दो आपके अग लिक फईतले संद्वियो और शाय में जाया तो इसके बाद ओल्हें आपको यार्ड ढद नहींतल करें तो यह रोग्र, दॉख्वेश्चन को आज को एला से उसके बाद को यह तो दोखेंच अग्योंज को आपको सब्छानल नोन डाने कुल सब उस हाथ एuchen लियर्कशिनल तु chilled में चोटे चोटे चेंजेस धे defined के एक पाणिकुलर डाक्याटशन वे चलते गए फटेक फीचर फीचर ई वाल होता चेला गया त्रयिंट सबस्क्राइप नुमाइए हैं और सबस्क्राइब कर्या थे लागाथा सक्राइब की एक एक नीँ हो गया अप्ट नहीं ते वह एक हैं हो गया मुटेशनल वाला कंश्ट तो ये थे एघरी और एक परिकुलर के जो दो आंसर हो जाएगा इसके लाव इसमें नौन रेंडम भी काय सकते हैं और वो वी एड के जा सकते हैं और जो युगोडियरीज वाला था मुटेशन वाला वो लार्ज थी या मैजर नौन डारेक्षिनल डिसकॉंटिनियस और नौन रेंडम हैं यहांपे अपने को कुछ इव में अरेंज करना ये डार्वियन मनद डार्विनिजम से लेठेट आई तो काफी वोडेट सबसे पहले ऑवर प्रोडुक्शन होगा उसके वजए से फूड और स्पेस जा वो लिमिटेड हो जाएगा दूसरा ही आजाएगा और इस से फिर स्ट्रगल होगा तो ये तीसरा होग इसका मतलब है ये हो जाएगा आपका और वेरियसन के बाद में जो है उनकर नैचुरल सेलेक्शन होगई है नहीं पायड और वो रिप्रोडुक्शन करेंगे तो वेरियसन अगली संट्रे sa level छा यस को ये उसका सिस्वार på सभुआ नहां है रोगर भी खायंगे कमेटिशन सारी की जाओंगी लास्ट जुगा है इसका मुदब है यह नहां यह कर्फेक्शा है यह इंपोर्टेट है क्लिश्ची काफी इंपोर दो एसे का यह झांद रखना है यह यह उतने हैं रुंकि पर दो थाप्तर अरिनेमर प्र फ्रिकुएंसी जो होती है वो गर्षान आप्टर जेनरेशन अगर इवलुछनी फोर्स वर्क नेकरें तो ऐसा होता रहिए लेकिन फिर भी एक जैनेटिक्स एवोलुछनी जैनेटिक्स के लिए बेस्फ प्रोवाइड करता है इसको पढ़ा जाता है अब इसमें जीन मुटेशन होंगे तो आप इसको रोप नहीं सकते हैं जडिक रिप्ट होगी प्रकृति के अंदर नेचर के अंदर होती है रेंडम मेटिंग बेति तो यह चीज आ लागोंगी तो यह चीज आ उसमें जो एफेक्ट नहीं करेंगी पॉपॉलेशन में तो यहां पर जो सही पॉइंट है वो है फस्स इस सेकेंड थार्ड और यह श्क्थ आंसर इस फोर नेक्स विच्ट पॉपॉलेशन का मौका सबको बराबर मिले लार्ज पॉपॉलेशन होने चीज जनेटिक ड्रिप नहीं होना और जीन मुटेशन भी नहीं होना चीज तो इसमें रिक्वाइड जी है ना तो फिर यहर भी हो जाएगा फिर्स्ट अप्शन यह नेक्स्ट ठीक है तो यह आज तक आज के लिए अपना बाट जो कंप्लीट हो गया है इसके बाद इवल्यूशन में जो आगे की टॉपिक्स है वो अपन एपिसोर नॉमबर जो 71 है उसके अंदर बात करेंगे ठीक है तो आप लोग इसको अच्छे से देखें और इससे पहले आपनों ऑद टॉपिको रिवाइज जरूर करेंगे तक को अजय को झाल झाल